Asalam o aalikum, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel Zaika nirala. आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार सी और डिफरेंट सी बिरयानी की recipe. आज हम बनाने वाले हैं fish biryani. बहुत मज़ेदार सी बिरयानी तैयार होती है, तो चलें स्टार्ट करते हैं। fish biryani बनाने के लिए सबसे पहले हम फ़िश को मैरिनेट कर लेते हैं। उसके लिए हम लेंगे नौ से दस अदद मीडियम साइज़ के नींबू, इसका हमें रस चाहिए होगा। साथ ही साथ हमने लिया है फाइव टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। मेरे पास तीन किलो फ़िश है, तो मैं आप लोग को तमाम मसाले फ़िश के हिसाब से ही बता रही हूँ। अगर आप लोग के पास नींबू बड़े वाले हैं तो आप लोग पाँच या छः अदद इस्तेमाल कर सकते हैं और नींबू की क्वांटिटी भी आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद अब हम इसमें शामिल कर देंगे गरम मसाला थ्री टेबल स्पून। ये होममेड गरम मसाला है। गरम मसाला किस तरह से तैयार किया जाएगा वो मैं आप लोग को बनाना बता चुकी हूँ। गरम मसाले की वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वन टेबल स्पून इसमें हल्दी पाउडर शामिल करेंगे, टू टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च का पाउडर, वन टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर, नमक वन टेबल स्पून, ज़ीरा वन टेबल स्पून और साबुत धनिया हम लेंगे टू टेबल स्पून। ज़ीरा और साबुत धनिया को हम दरदरा सा पीस लेंगे, बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं लेना है। अब इन तमाम मसालों को मैंने लहसुन और नींबू के रस में मिक्स कर दिया है। साथ ही साथ इसमें quarter spoon orange food colour का शामिल करेंगे ताकि अच्छा सा कलर आ जाए। फूड कलर ऑप्शनल है। फ़िश को पहले वॉश करना है। वॉश करने के बाद उसे अच्छी तरह से स्ट्रेनर में रखना है ताकि उसका पानी निकल जाए आधे से एक घंटे के लिए। फ़िश को किस तरह से वॉश करना है, उसकी स्मेल को किस तरह से ख़त्म करना है, वो मैं आप लोग को पहले बता चुकी हूँ। उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब हम फ़िश का एक एक पीस लेंगे और मसाले में इस तरह से डिप करते रहेंगे और मसाला लगाते रहेंगे। अब हम फ़िश को फ्रिज में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। जब तक फ़िश मैरिनेट हो रही है तो मैं आप लोग को बिरयानी का मसाला बता देती हूँ किस तरह से तैयार करना है। सबसे पहले ऑयल को गर्म करेंगे और उसके बाद हमने एक पाव प्याज लिया और उसे कट कर लिया। अब हम प्याज को गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। डेढ़ किलो हमारे पास सेला राइस है और तीन किलो फ़िश है, तो मैं उसी हिसाब से ही अब बिरयानी का मसाला तैयार करूँगी। प्याज जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो हम उसमें शामिल करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट टू टेबल स्पून। आधी प्याज को हम ऑयल में रहने देंगे और आधी प्याज हमने ऑयल से निकाल ली है, ये हम बाद में यूज़ करेंगे। अब बिरयानी में जो मसाले जाएंगे दस से बारह अदद ये छोटी वाली हरी मिर्चें, दो बड़ी वाली दालचीनी की स्टिक्स, चार से पाँच अदद बड़ी इलायचियाँ, वन टीस्पून काली मिर्चें साबुत, वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च का पाउडर, दो बादियान के फूल, आठ से दस छोटी इलायची, तीन से चार अदद तेज़पात के पत्ते और दस से बारह अदद हम इसमें लौंगे शामिल करेंगे। इसके बाद अब हम इसमें टमाटर शामिल करेंगे। आधा किलो मैंने टमाटर को पीस के रख लिया था, ये फ्रीज़ हो गए हैं तो इसे अब हम इसमें शामिल कर देंगे। आप लोग चाहें तो कट करके भी इसमें टमाटर शामिल कर सकते हैं। और उसके बाद अब हम इसमें शामिल करेंगे फ़िश मसाला। जो हमने फ़िश पे मसाला लगाया था वो हमारे पास तकरीबन थ्री टेबल स्पून के करीब मसाला बच गया था, तो वो मैं इसमें ही शामिल कर दूँगी। ये मसाला शामिल करने से बिरयानी के मसाले का टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। आधा किलो मैंने इसमें टमाटर शामिल करे हैं और एक पाव दही इसमें जाएगी। नमक मैंने उस वक्त शामिल नहीं करा था। साथ ही साथ इसमें वन टेबल स्पून नमक भी शामिल कर देंगे और बारह से पंद्रह अदद हम इसमें आलू बुखारे शामिल करेंगे। तमाम चीज़ों को डाल के हाई फ्लेम पर इसकी भुनाई कर लेंगे और हमारा ये बिरयानी मसाला अब तैयार है। आप लोग देख सकते हैं, फ्लेम इसका ऑफ़ कर देंगे। जब हम इसका फ्लेम ऑफ़ कर देंगे तो उसके बाद हम इसमें ये जायफल और जावित्री का पाउडर बना के शामिल करेंगे। जायफल जावित्री डाल के हमने बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। जब फ्लेम ऑफ़ करेंगे तो पाउडर डाल के मिक्स कर देंगे। अब हम सेला चावलों को बॉयल कर लेते हैं। चावलों को बॉयल करने के लिए मैंने ली है चार अदद हरी मिर्चें। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने टू टेबल स्पून लिया है। ज़ीरा वन टेबल स्पून, एक बड़ी इलायची, दो से तीन लौंगें और दो से तीन छोटी इलायचियाँ। जब पानी में बॉयल आ जाएगा तो उसके बाद ही हम इसमें चावल शामिल करेंगे। चावलों को वॉश करके दो घंटे के लिए भिगो दिया था। अगर आप लोग बासमती राइस यूज़ कर रहे हैं तो फिर उसे आधे घंटे के लिए भिगोना है पानी में। चावल हमारे बॉयल हो गए थे, ये नाइन्टी परसेंट तक चावल पक्के हुए हैं। तो अब हम चावलों की लेयर इसके ऊपर लगा देंगे। सबसे पहले हमने आधे चावल निकाल लिए हैं और आधे चावल पतीली में रहने दिए। उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे ये तली हुई प्याज, एक गड्डी हरा धनिया और एक गड्डी पुदीना। हम चावलों के ऊपर इस तरह से डाल देंगे। उसके बाद जो हमने बिरयानी मसाला तैयार किया है उसकी तह हम चावलों के ऊपर लगा देंगे। बिरयानी मसाला डालने के बाद हम चावलों की सेकंड लेयर लगाएंगे। सेकंड लेयर डालने के बाद भी हम चावलों के ऊपर हरा धनिया और पुदीना डालेंगे। आधा हरा धनिया पुदीना हमने फर्स्ट लेयर पे यूज़ करा था और आधा हम सेकंड लेयर पे यूज़ कर रहे हैं। और साथ ही साथ इसके ऊपर ऑरेंज फूड कलर शामिल कर देंगे और अभी चावलों को ढक के हम साइड पे रख देते हैं जब तक हम फ़िश फ्राई करते हैं। फ़िश को फ्राई करने के लिए पहले ऑयल को गर्म करना है और फिर मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने फ़िश को फ्राई करना है। तीन से चार मिनट हम एक साइड से फ्राई करेंगे और फिर उसके बाद इसकी साइड चेंज करेंगे। बार बार फ़िश की साइड चेंज हमने नहीं करनी है, नहीं तो फ़िश टूट जाएगी। इसी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर आना चाहिए फ़िश को फ्राई करने के बाद। अब फ़िश फ्राई करने के बाद जो उसका मैरिनेशन का ये मसाला है, जो हमने फ़िश को मैरिनेट करके जिस बर्तन में रखा था उस पर ये मसाला थोड़ा बहुत बचा है, तो अब हम इस मसाले की भी भुनाई कर लेंगे। इसी ऑयल में मैंने फ़िश को फ्राई करा था। ऑयल को मैंने बस छान लिया है और ऑयल छानने के बाद मैंने वो तमाम मसाला जो बचा हुआ था वो इसमें डाल के इसकी इस तरह से भुनाई कर लेनी है। जब मसाले की भुनाई हो जाएगी और तमाम एक्स्ट्रा पानी ख़त्म हो जाएगा तो हम ये तमाम मसाला चावलों के ऊपर डाल देंगे। मैंने ये बिरयानी के चावल दम पे रख दिए थे। दम पे लगाने के बाद मैंने उसके ऊपर इस तरह से ये मसाला शामिल कर दिया और मसाला डालने के बाद भी मैंने चार से पाँच मिनट के लिए इसे दम पे रखा था। बिरयानी के चावलों को हमने पंद्रह से बीस मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर दम पे रखना है और इस तरह से अच्छे से इसमें भाप भरनी चाहिए, उसके बाद ही चावल दम आएंगे। और हमारी अब ये मज़ेदार सी fish biryani तैयार है। हमने फ़िश को चावलों के अंदर नहीं डालना है, नहीं तो फिर चावल मिक्स करने में बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। हमने चावल अलग तैयार करने हैं और फ़िश को अलग तैयार करना है। जब आप बिरयानी सर्व करें तो इस तरह से प्लेटर में निकाल के पहले चावल प्लेटर में निकालिए और उसके बाद इस तरह से फ़िश उसके ऊपर रख दीजिए। आप लोगों को ये fish biryani ki recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस fish biryani को आप लोग ग्रीन रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। ग्रीन रायते की recipe का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बहुत ही मज़ेदार सा ये रायता तैयार होता है। अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साइड में बेल का आइकॉन होगा उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।